देखें किसी का 55 साल तो किसी का 100 साल हो गया है जमीन को खरीदे हुए जमीन को खरीद लिया मकान बना लिया यानि कह सकते हैं कि पूरी जमीन पर उनका बरतमान में कबजा है लेकिन ये कबजा होते हुए भी इस जमीन का आज तक जो है वो दाखिल खारिज नहीं हुआ अब लेकिन ये दाखिल खारिज नहीं होने से एक बडरा समस्या उत्पन हो जाएगा किसी का ऐसा समस्या 100 साल से है यानि पुराना कागजात के अधार पर जो पुराना कागजात हुआ करता था उसी के अधार पर जमीन को खरिदा गया किसी का ऐसा है कि जो नया कागजात त्यार हुआ उसके अधार पर यहां पर खरिदा गया तो अब ये जो है प्रोपर्टी खरीद लिया गया जमीन को अपने कबजे में ले लिया गया लेकिन जमीन का दाखिल खारिज नहीं कराये गया आज जब ये मामला पुराना है दाकिल खारिज के लिए ये तीनों बैक्ती तीनों भाई परियास करते हैं और इनका दाकिल खारिज नहीं होता इसी बीच में एक बरा समस्या उत्पन ले लिए इनके साथ जो एक कह सकते हैं इतना बरा समस्या था कि सोच नहीं सकते हैं कि ये भी हो सकता है दाखिल खारिज नहीं कराने से सबसे बरा जो नुकसान है वो क्या है अगर आज आप ये जानेंगे तो आहरान हो जाएगे यानि अगर आपके प्रोपर्टी का दाकिल खारिज नहीं हुआ है तो आपके साथ जो इतना बरा नुकसान अब जो होने बाला है या आपके साथ हो भी गया होगा उसको अगर आप जानेंगे तो आज से सतर को हो जाएंगे ठीक है ये जमीन का जो है एक तरह से खरीद विक्री हो चुका है 55 साल पहले ही इस जमीन को माल लेते हैं 100 साल पहले ही बेचा गया जमीन पर कबजा भी है और जमीन पर कबजा के साथ साथ यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि इस पर मकान भी बना हुआ है सारा कुछ रहने के बावजूद जो है यहाँ पर अगर आपका दाखिल खारिज अभी तक नहीं हुआ है तो इसका मतलब है कि इस जमीन का जो राजस्व है यह जो जमीन है और इसका जो राजस्व है इसको कौन दे रहा है इसको जमीन मालिक दे रहा होगा तो जमीन मालिक कौन होगा जमीन मालिक वो कहलाएगा जिसका राजस रिकॉर्ड में नाम दर्ज है यानि राजस रिकॉर्ड में अगर आपका नाम दर्ज है तो आप जमीन मालिक कहलाएगे राजस रिकॉर्ड में अगर आपका नाम दर्ज नहीं है ठीक है ठीक है आपके पास ऐसा दस्ताबेज है डॉकमेंट है आपने दो टुकरा खरिदा था एक यहाँ पर 55 साल हो गया और एक का आप कह सकते हैं और अधिक समय हो गया या हाल में खरिदा जैसे भी खरिदा जो भी किया दोनों दस्ताबेज को आपको म्यूटेशन के लिए अपलाई करना चाहिए म्यूटेशन के लिए अपलाई करने के बाद जो है आपका राजस रिकॉर्ड में नाम दर्ज हो जाएगा जमीन मालिक यानि जो पहले जिससे आप खरीदे उसका नाम हट जाएगा और ये जो खरीदार है नए खरीदार है उनका नाम दर्ज हो जाएगा यानि ये परकिरिया जो होने वाला लेकिन यहाँ पर सबसे बरा जो समस्या है वो क्या उत्पन हो गया तो देखें सबसे बरा जो समस्या ये उत्पन हुआ जमीन मालिक जो है उसका बेटा क्या किया कि जमीन का बात करके और इधर से जो खाले जमीन मालेते था है ना इसको कुछ एडिया को बेच दिया बेच दिया अब देखें जमीन की अगर रजिस्ट्री कर दिया है ना और जमीन का रजिस्ट्री करने के बाद जो नया खरीदार ह ना वो दाखिल खारिज भी करा लिए अब यहां पर देखें उसका दाखिल खारिज है रजिस्ट्री है तो अगर कल को एफ आ यार भी होता है ना तो जो पुलीस के जो भी अधिकारी आएंगे वो उसी का मदद करेंगे जिसके पास रजिस्ट्री भी है और साथ में दाखिल भी है वो आपके रजिस्ट्री को लगेगा कि नहीं यह लगता है फरजी किया है नहीं तो यह भी दाखिल खारिज क्यों नहीं करा था लेकिन यहां पर दाखिल खारिज इसलिए नहीं किया गया किया वो उनको लगा कि कोई दिक्कत नहीं है करा लेंगे अभी कोई हरवरी आज तक दाखिल खाड़िश के लिए एपलाई ही नहीं किया गया बहुत पहले जो है यह प्रोपर्टी दादा के दोरा खड़दा गया दादा ने भी नहीं किया पिताजी भी जो है वो ओनलाइन एपलाई नहीं किये या जो भी ओफलाइन एपलाई होता था तो ओफलाइन ए खिती जो है जो इनके वनसज है जो इनके तीन बेटे हैं अब उनको समझ बने आ रहा है तो आज यहाँ पर सबसे बरा समझ से आउटपन यही हुआ कि इन तीनों को अपनी ही जमिन के लिए अपना जिस पर कबजा है उसके लिए जिस पर इनका मकान बना हुआ है उस जमिन के इनको कोट जाना पर गया यानि जो है जो अकील है उनसे संपर्ख करना पर गया अब यहाँ पर जो है जब मामला कोट में गया तब तो जो नया खरिदार है उसको तो नोटिस भेजाई जाएगा आप यह सोच लिजिए कि मामला तो अब कोट में चला गया कोट में अगर मामला चला गया तब तो अभी इनके द्वारा जो है जो नया खरीदार है ठीक है यहां पर दार है और उसके साथ साथ है ना कौन आएगा वो आएगा जमीन विक्रेता जमीन वह यहां पर जो विक्रेता है तो यह नया खरीदार के साथ साथ जो है जमीन विक्रेता भी आ गया ठीक है तो अब यहाँ पर देखें कि नोटिस जो भेजा जाएगा तो एक होगा यहाँ पर जमीन का यह माल लेते हैं जो एक तरह से दावा कर रहा है जो की जमीन का है नया खरीदार यहाँ पर ठीक है तो नया खरीदार क्या कर रहा है दावा कर रहा है तो नया खरीदार अगर दावा कर रहा है तो आज उसको कोट से नोटीस मिल गया कि आप अपना कागजात दिखाए तो क्या नया खरीदार के पास कागजात है या नहीं है बेखुल है कागजात है उसके पास जमीन डजिस्ट्री का और साथ में दाकिल खारिज का लेकिन यहाँ पर विक्रेता जो जमीन आरोप क्या लगाया गए विक्रेता जमीन पहले को यहाँ पर बेच चुका है है ना जमीन जो है वो आज नहीं पहले ही बिच चुका है उसको दुबारा बेचा जा रहा है जो की यहाँ पर गलत है ऐसा नहीं करना चाहिए था तो अब यहाँ पर जखें यह जो बिबाद हुआ इस बिबाद को लेकर जो फैसला आया है यहाँ पर ठीक है फैसला यही आयगा कि जिसके पास पहले से कागजात हैं कानूनी तोर पर संपत्ती का मालिक वही होगा कानूनी तोर पर प्रपर्टी उसी की होगी दुबारा अगर जो है यहाँ पर जमीन का रजिस्ट्री जमीन विक्रेता दुबारा अगर जमीन को बेच भी दिया ना तो उसको संपत्ती का जो है ना वो मालिकाना हक जो है वो प्राप्त नहीं होने वाला इसलिए कि कानून ये कहता है कि एक बार अगर जमीन जो है ना एक तरह से प्रोपर्टी जो ट्रांसफर एक्ट है वो कानून ये कहता है कि एक बार अगर आप प्रोपर्टी को ट्रांसफर कर देते हैं तो आपके जितने भी उत्राधिकारी हैं वो दुबारा उसी प्रुपर्टी को ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं मतलब अगर एक बार अपनी प्रुपर्टी को बेज देने ना तो आपके जितने भी बेटा हो बेटी हो पतनी हो उस संपत्ती को दुबारा बेचने का उनको अधिकार नहीं है हाँ ठीक है वो अपने हक की बात कर सकते हैं अगर उनका कानूनी अधिकार है उसकी बात वो कर सकते हैं दुबारा बेचनी सकते हैं और यहाँ पर क्या हुआ विक्रेता ही बन गया कौन जो यहाँ पर एक तरह से उनका बेटा है जमीन माली जो पहले बेचा था उसका बेटा भिक्रेता बन गया ठीक है अब यहाँ पर नया खड़िदार तो तयार हो गाई कोई अगर जमीन है और कीमती जमीन को अगर आप सस्ते पर बेचे हैं सस्ते रेट में बेचें तो आपको खरिदार यहाँ पर बहुत सारी मिल जाएंगे तो अब आपके साथ यह समझता हो सकता कई पर भी अगर आपने प्रोपर्टी को खरीदा है और आज तक दाखिल खारिज नहीं कराया है और अभी तक आपको किसी परकार का कोई दिक्कत नहीं हो ठीक है, कोई बात नहीं है लेकिन आज आपको उस जमीन का दाकिल कहारी nutrition के लिए apply कर देना चाहिए नहीं करेंगे, भबिस में किसी ना किसी परकार का कोई भी दिक्कत हो सकता है अब है कि यहाँ पर देखें apply करने की जो पर्खिरिया है हर राज में जो राज सरकार के द्वारा है वहाँ पर जो भी राजस का revenue का विभाग है उसमें जो सरकार के कर्मचारी हैं पटवारी हैं सभी तैनात होते हैं कि आपका जो यहाँ पर जो भेनामा है उसको देखने के बाद, ना आपका जो Southeast is को देखने के बाद, उसको verify करने के बाद, यानि वो mutation के लिए एक तरह से क्या करते हैं आदेश दे देते हैं, लगता है नहीं सब कुछ सही है, अम्यूतेशन के लिए जो है वो आदेश दे दे जिसके पास ये सेल्डिर था अब वही क्या करेगा सरकार को राजस सो देने लगेगा मतलब सरकार को जमीन का जो टेक्स है अब देने वाला कौन होगा अब देने वाला नया खरिदार होगा तो जमीन का पुराना कागजात है नया कागजात है सारे लोगों के साथ ये भी समस्या है कि उनके पास जो जमीन का कागजात है वो पुराना है उनके लिए क्या विकल्प है वो भी जान लीजिए कागजात जो है न वो वो कागजात है यानि जो पुराना जमीन का पुराना जो खतियान होता था उसी से जमीन का रजिस्ट्री है लेकिन आज तक दाखिल खारिज नहीं हुआ अब तो वो जमीन किसी दूसरे के नाम पर भी चला गया है लेकिन पुराना खतियान से जमीन का रजिस्ट्री है जमीन का रजिस्ट्री जो है यहाँ पर है अब पुराना खतियान से जमीन का रज तो दाकिल खारिज के लिए apply करना भी संभब नहीं है मतलब online apply भी नहीं किया जा सकता है इसलिए कि उत वो जो दस्ताबेज है वो apply करने का इजाज़त ही नहीं है तो आखिर इस तरह के document का क्या होने वाला है कैसे अधिकार मिलेगा यानि अगर आपका भी ऐसा समस्या है तो आप हमें comment जरूर करें हम आपको यानि जल्द इससे संबंदी जो रास्ता है वो बता देंगे अगर आपका ऐसा समस्या है तो इस topic को भी लेकर आएंगे ताकि आपको ये समस्या दुबारा ना हो आसा करते हैं वीडियो अच्छा लगाओगा वीडियो से वीडियो को लाइक जरू करते हैं चैनल को पहली बार देख रहें सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक के लिए जया है